Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी वर्कशीट नंबर 11 करने वाले हैं, जो आपकी इंग्लिश की वर्कशीट है क्लास एट्थ स्टूडेंट की। आपकी डेट रहने वाली है बच्चों 23 अगस्त। तो सभी बच्चे वर्कशीट का नंबर, डेट और क्लास अच्छे से चेक कर लेंगे, जिससे आप लोगों को थोड़ी सी भी प्रॉब्लम ना हो। और जैसा कि पुराने स्टूडेंट जानते हैं, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे उस बच्चे का नाम अनाउंस कर दिया है जो विनर हुआ है, ठीक है। अगर आप लोग भी पार्टिसिपेट करना चाहते हो गेम में, जो नए बच्चे हैं और गिफ्ट जीतना चाहते हो, तो आप लोग भी वीडियो को पूरी देखिए और डेली मेरे चैनल से वर्कशीट कीजिए। आपको डेफिनेटली आप सेलेक्ट हो गए, डेफिनेटली आपके घर पे गिफ्ट सेंड किया जाएगा। अगर आप लोगों को गिफ्ट के बारे में और भी नॉलेज चाहिए तो आप वीडियो को पूरी देखिए, मैं आपको पूरी वीडियो, वीडियो के अंदर पूरी डिटेल दूंगा गेम के बारे में। फिलहाल हम लोग वर्कशीट करना स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे अपने अपने इंग्लिश की नोटबुक निकालेंगे, जिससे आप लोग हैंड टू हैंड वर्कशीट को कर सकें। पुराने बच्चे जानते हैं मेरा वर्कशीट कराने का तरीका थोड़ा अलग है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग सब्जेक्ट लिखेंगे अपना इंग्लिश, फिर आप लोग क्लास लिखेंगे एट्थ, वर्कशीट का नंबर लिखेंगे बच्चों आप 11, फिर आप डेट लिखेंगे 23 अगस्त, ठीक है। फिर आप देखो टॉपिक जरूर डालोगे, ठीक है। आप लिखोगे poem the ant and the cricket, जो हमने पढ़ा था, जैसे आपका चींटी, ठीक है, और आपका एक क्रिकेट था, ठीक है। क्रिकेट एक मतलब चींटी की तरह ही एक इंसेक्ट होता है जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। तो हमने इसके बारे में पढ़ा था, जब उसने उससे कहा था कि आप मेरे को घर में रहने के लिए दे दो, खाना दे दो, तो मैं आपका बहुत एहसान मानूंगा, ठीक है। लेकिन वो क्या था, वो खुद एक लेज़ी था, जो क्रिकेट था वो खुद लेज़ी था। तो उसके बारे में उसने कहा था, क्योंकि वो अपनी केयर नहीं कर रहा था। जब एकदम से सर्दी आई तो वो क्या हो गया, वो मतलब एकदम से इधर उधर खाना मांगने लगा, ठीक है। हमने ये पोएम में पढ़ा था। तो आज हम इसके hand to hand question answer करते चलेंगे। देखिए आपका फर्स्ट दिया गया है बच्चों, इसमें देखिए देखेंगे आप लोग, इसमें जो आपका फर्स्ट दिया गया है, tick the qualities you want in your friend, ठीक है। आपको ऐसी क्वालिटी बतानी है जो आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड के अंदर हो, ठीक है बच्चों। देखिए इसमें फर्स्ट दिया गया है कि आप चाहते हो आपका फ्रेंड होनेस्ट होना चाहिए, ठीक है, ये आपका टिक हो जाएगा। आप ये भी चाहते हो कि हेल्पफुल होना चाहिए, आपकी हेल्प करे, ये भी सही है आपका, ठीक है। स्टूडियोज भी होना चाहिए, ठीक है, रेगुलरिटी भी होनी चाहिए उसके अंदर, लेज़ी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इस पर कट कर देंगे। अब देखिए हैप्पी, हैप्पी होना चाहिए, ठीक है, सिंसियर भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्वालिटी है जो आपके फ्रेंड में होनी चाहिए और आपके खुद के अंदर भी। इरिटेटिंग ना हो आपका फ्रेंड, ठीक है, हमेशा आपको इरिटेट करे, ठीक है। केयरलेस भी ना हो, केयर करने वाला होना चाहिए, नीट एंड क्लीन रहता हो और सेल्फिश ना हो, ठीक है। तो ये बच्चों आपको ऐसे करने थे, कितनी आसानी तरीके से मैंने आपको करा दिया, तो आप लोग ऐसे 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 कंप्लीट कर लेंगे। अब चलते हैं स्टेंजा की तरफ, ठीक है। फिर से आपका स्टेंजा दिया हुआ है, उसके आगे आगे क्या हुआ देखिए, स्टेंजा नंबर 3, इसमें क्या दिया गया है, says the ant to the cricket, I am your servant and friend, ठीक है।
तो एंट ने क्या कहा क्रिकेट से, जो आपका एक देखो ये एंट है, ये क्रिकेट है, ये इसके जैसा ही एक जानवर है, ठीक है, जिसको हम क्रिकेट बोलते हैं। आप लोग इसकी फ़ोटो भी देख सकते हो उस पर सर्च करके नेट पे, ठीक है। ये एक आपका इंसेक्ट ही होता है चींटियों की तरह। I am your servant and friend, ठीक है, मैं तुम्हारा, इसने क्या बोला, एंट ने क्या बोला, मैं तुम्हारा एक फ्रेंड भी हूँ, सर्वेंट भी हूँ, but we ants never borrow, ठीक है, पर हम चींटियाँ कभी बोरो नहीं करती, मतलब उधार नहीं लेती हैं। We ants never land, ठीक है, हम नहीं झुकते हैं। और but tell me dear cricket, did you lay nothing by, did you lay nothing by when the weather was warm, क्यों the cricket, ठीक है, when the weather was warm, ठीक है। अभी तो देखो यहाँ सर्दी आ गई है, लेकिन ये पूछना चाहिए जब वेदर था तुम उस टाइम कहाँ थे, ठीक है, तुमने ये सब तैयारी क्यों नहीं करी थी, तो उसने नहीं करी थी, जैसा हमने स्टैंजा वन और टू में पढ़ा था। वो क्या था, बिल्कुल केयरलेस था, वो कोई तैयारी नहीं करता था, मतलब सर्दी आने वाली है, सर्दी के लिए ना खाने बचाना, कपड़ा, ठीक है, कुछ भी उसने। और फिर जब सर्दी आ गई तो वो दूसरों से हेल्प मांगने से लगे। स्टैंजा फोर में क्या गया है, my heart was so light, ठीक है, मैं बहुत ही नरम दिल की हूँ, ठीक है, that I sang that day and night for all nature looked gay, you sung sir you say, go then say the ant and dance the winter away, ठीक है। तो उसने लास्ट में क्या कहा कि गो then, उसने कहा तुम चले जाओ, ठीक है, ये किसने कहा, say the ant and dance the winter away, ठीक है, विंटर को मतलब विंटर से बच के एकदम मजे करो, ठीक है। तो उसने उसे क्या, उसकी हेल्प की काफ़ी और उसे एंजॉय करने को कहा कि तुम अपना विंटर से, मतलब विंटर से एक मुक्ति पालो। उसने अपने घर में उसको जगह दे दी, ठीक है। अब इसके हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। क्वेश्चन टू दिया गया है, who said the following lines in the poem, ठीक है। तो इसमें कहा गया है कि इसमें से कौन सी लाइन एंट और क्रिकेट, ठीक है, ने कही थी, तो आपको इसका आंसर देना। देखिए ए में आप क्या दिया, my heart was so light and I sang day and night, तो ये किसने कहा था, ये बच्चों क्रिकेट ने कहा था, ठीक है, ये वाली लाइन क्रिकेट के द्वारा की गई थी। और did you lay nothing by when the weather was warm, जब गर्मी थी तो आपने कुछ नहीं लिया था, ठीक है। तो इसने ये बात किसने, एंट ने कही थी क्रिकेट को, क्योंकि वो केयरलेस था और उन्होंने सर्दियों में कुछ नहीं बचा के रखा था सर्दियों के लिए। Go then and dance away, ठीक है। तो ये आपका सिंपल सी बात है, ये तो भाई एंट नहीं बोला होगा कि तुम उससे मतलब सर्दी से छुटकारा पाके अपना एंजॉय करो, ठीक है। अब देखो थर्ड में क्या दिया, थर्ड लिखेंगे आप लोग, rearrange the following sentences to form the summary of the poem, write the correct sequence number in the box against each sentence. The first sentence has been sequenced to help you. ठीक है, अब देखिए इसमें आपको करना क्या है, मैं आपको 1 2 3 4 मार्क करना है। कैसे? क्योंकि आपको रीअरेंज करना है सेंटेंसेस को from the summary, write correct sequence in the against the first sentence has been sequence to help you. देखो, the cricket sang during this month of summer and spring, ये आपका फर्स्ट वाले स्टेंजा है जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। ठीक है, in the winter season he was starving, thus he went to, to the ant. ठीक है, तो ये आपका बच्चों सेकंड हो जाएगा। ठीक है, इसमें आप सेकंड लिख देंगे। अब देखिए, the cricket reply enjoy summer and did not store anything. ठीक है, तो ये आपका, तो ये आपका बच्चों कौन सा हो जाएगा, ये, ये आपका लास्ट में आता है। किससे? क्योंकि इन्होंने पा-, कहा है कि रीअरेंज करना है आपको following the from the right to correct in the box, first sentence has been sequence to help you. ठीक है, फर्स्ट आपका दिया गया। अब इसमें देखो, अब पहले सारे पढ़ने पड़ेंगे तब हम डिसाइड कर पाएंगे थर्ड नंबर पे कौन सा आएगा। The ant asked the cricket if he had store food for the winter. ठीक है, ये भी आपका अभी नहीं आएगा। ठीक है, ही requested ant to lend him some food and shelter, ये आपका थर्ड नंबर पे आएगा क्योंकि ये चीज़ हमने इससे पहले वाले स्टेंजा में पढ़ी थी। ठीक है, तो इसमें आप लिख देंगे 3। ठीक है, अब देखिए the एंट, इन दोनों में से कौन सा पहले आएगा, 3 और 4 में से पहले इसने क्या, एंट ने किससे पूछा था, क्रिकेट से, कि if he had stay store food for the winter, अगर वो तुम अपने लिए स्टोर करके रखते खाना। फिर क्रिकेट ने रिप्लाई किया था। तो ठीक है, पहले एंट का आ जाएगा, तो ये आपका 4 आ जाएगा, ये आपका 5 आ जाएगा। ठीक है, तो 1 2 5 4 3 ये सीक्वेंस है इसकी। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका पूरी वर्कशीट। ठीक है, तो जो भी बच्चा, देखो आप क्लास 8 के स्टूडेंट हो, अगर आप पूरे वीक की वर्कशीट, जैसे आपकी वर्कशीट स्टार्ट हो गई और मेरे चैनल पर बहुत जल्दी डाल दी जाती है, ठीक है, अगर आप पूरे वीक की वर्कशीट मेरे चैनल से करोगे, ठीक है, और तभी आपको पता लग पाएगा कि मैंने कौन सा क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि मैं पूरी वीडियो में कहीं पे भी क्वेश्चन पूछ लेता हूँ तो वही बच्चा नहीं जीत पाता जो वीडियो को पूरी नहीं देखता। ठीक है, आपको क्या करना है, वीडियो को पूरी देखना है, डेली वर्कशीट मेरे चैनल से करनी है और अपने 10 फ्रेंड के साथ शेयर करनी है। ठीक है, और आपको जैसे ही मैं क्वेश्चन पूछता हूँ आपको तुरंत उसका आंसर देना है, कमेंट में देना है और टेलीग्राम चैनल पे मैंने उसका लिंक दिया गया है, आप लोग वहां से जाके विनर के नाम देख सकते हैं जो मैंने अनाउंस किए थे सैटरडे को। ठीक है बच्चों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को 10 फ्रेंड के साथ शेयर करिए और वीडियो को पूरी देखिए। ठीक है, और जो भी मैं क्वेश्चन पूछता हूँ उसका आंसर दीजिए, आपको डेफिनेटली आपको गिफ्ट मिलेगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।